हेलो गाइस, आप देख रहे हैं YG Law और मैं हूं वाईजी। आज के हमारे वीडियो में हम पढ़ेंगे law of torts में Tortious liability of state. तो चलिए शुरू करते हैं। जब guys liability of the state की बात करते हैं तो एक पुराना मैक्सिम है रेस नॉन पोतेस पेकेरे, जिसका मतलब था the king can do no wrong. ये ऐसा मैक्सिम इसलिए चला आ रहा था क्योंकि किंग को भगवान मानते थे और भगवान कैसे गलती कर सकते हैं। बट अभी देखो किंग विंग वाला जमाना नहीं है, अभी डेमोक्रेसी वगैरह आ गई है, तो अभी आप गवर्नमेंट को सू कर सकते हो। Article 300 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन बोलता है कि आप यूनियन ऑफ इंडिया को भी सू कर सकते हो और आप गवर्नमेंट ऑफ स्टेट को भी सू कर सकते हो। ऐसे ही जैसे आप कोई नॉर्मल आदमी के ऊपर केस कर सकते हो वैसे उन पर भी कर सकते हो। कॉन्स्टिट्यूशन 1950 में आया था, लेकिन 1950 से पहले भी गवर्नमेंट को आप सू कर सकते थे article 176 government of India act 1935 के हिसाब से और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1915 और 1858 में भी प्रोविजंस थे गवर्नमेंट को सू करने के लिए। तो गाइस स्टेट की Tortious लाइबिलिटी होती है, लेकिन किन कामों के लिए होती है और किन कामों के लिए नहीं होती, ये डिसाइड हुआ था Peninsular and Oriental Steam Navigation Company versus Secretary of State for India. इसमें स्टेट को लाइबल किया गया था क्योंकि बोला गया था कि स्टेट जो काम कर रहा है, जो रॉन्गफुल एक्ट किया था, वो सॉवरेन फंक्शन से रिलेटेड नहीं था। तो इस केस में पहली बार डिफरेंशिएट किया गया था सॉवरेन फंक्शन क्या होते हैं और नॉन सॉवरेन फंक्शन क्या होते हैं। तो Peninsular and Oriental Steam Navigation Company case में डिफरेंशिएट हुआ था कि सॉवरेन फंक्शन क्या होते हैं और नॉन सॉवरेन फंक्शन क्या होते हैं। इंपॉर्टेंट केस है, याद रखना, ठीक है। तो सॉवरेन फंक्शन वो होते हैं जो थोड़ी इंपॉर्टेंट लेवल की एक्टिविटीज़ होती हैं, जैसे डिफेंस एक्टिविटी हो गई, आर्म्ड फोर्सेस से रिलेटेड एक्टिविटी हो गई, वॉर और पीस मेंटेन करने की एक्टिविटी हो गई, डिप्लोमेसी रिलेटेड, मतलब वो सारे सॉवरेन फंक्शन है। उसमें अगर कोई रॉन्गफुल एक्ट करते हैं, अब जैसे वॉर चल रही है और आर्मी वाले अगर किसी का घर गिरा देते हैं गलती से टैंक ले जाते हुए खाली विलेज में, तो वो केस नहीं कर सकते, ठीक है, क्योंकि वो सॉवरेन फंक्शन है। लेकिन नॉन सॉवरेन फंक्शन वो होते हैं जो सॉवरेन फंक्शन नहीं होते बेसिकली। तो अब जैसे देखो स्टेट है, स्टेट है ना बहुत काम करता है। स्टेट सिर्फ अपने को डिफेंस प्रोवाइड नहीं कराता, स्टेट की पुलिस भी होती है, स्टेट की इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड भी होता है, आपके घर पे ब्रॉडबैंड लगाए तो बीएसएनएल का शायद लगाओ, ठीक है। तो स्टेट ये सारे आपको प्रोवाइड कर रहा है चीज़ें, और इन सब एक्टिविटी में बहुत सारे एम्प्लॉई है स्टेट के। अब वो कोई गलती कर देते हैं तो हर चीज़ में थोड़ी ना स्टेट को इम्यूनिटी दे दी जाएगी। तो जो इंपॉर्टेंट स्टेट के फंक्शन है ना, ये वॉर वॉर डिफेंस डिफेंस और इन सबसे रिलेटेड, उनको सॉवरेन फंक्शन बोला गया। उसके अलावा सारे फंक्शन नॉन सॉवरेन फंक्शन होते हैं, उसमें लाइबिलिटी हो सकती है स्टेट की। अब जैसे एक case low, state of Rajasthan versus Vidyawati. इस केस में एक ड्राइवर था, उस ड्राइवर ने कार चलाते हुए एक दूसरे आदमी की जान ले ली, ठीक है, अब वो आदमी मर गया। तो ये गवर्नमेंट का ड्राइवर था, तो ये आदमी की जो विडो थी, मतलब इसकी जो विधवा थी, ठीक है, ये इस विधवा ने इस पे केस किया जिस ड्राइवर ने मारा था, और इसके थ्रू State of Rajasthan पे केस किया, क्योंकि इसकी State of Rajasthan की लाइबिलिटी बनती है ना, क्योंकि एम्प्लॉय State of Rajasthan का है। तो इस ड्राइवर के थ्रू State of Rajasthan से कंपनसेशन मांगा।
इस केस में कोर्ट ने कंपनसेशन दे दिया। क्यों दिया? वही वाला रीज़न। सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि देखो सबसे पहली बात तो ये नॉन सॉवरेन फंक्शन है, और दूसरी बात जो मैंने बोली कि देखो सिर्फ है ना मेंटेनिंग लॉ और ऑर्डर काम नहीं होता, गवर्नमेंट के दूसरे भी काम होते हैं, गवर्नमेंट और भी दूसरे सेक्टर में एम्प्लॉयर्स है, वहाँ पे भी गवर्नमेंट के बहुत सारे एम्प्लॉय हैं, ये भी एक ऐसा ही सेक्टर था, ड्राइवर था, काम कर रहा था अपना, तो हर चीज़ में गवर्नमेंट को इम्यूनिटी देना कोई सही बात नहीं है। तो इस केस में नहीं मिलेगी state of Rajasthan versus Vidyawati. क्यों? क्योंकि नॉन सॉवरेन फंक्शन था और नॉन सॉवरेन फंक्शन में इम्यूनिटी नहीं मिलती है। नेक्स्ट केस है Kasturilal Ralia Ram versus state of UP. इसमें कस्तूरी लाल को अरेस्ट किया पुलिस ने और कस्तूरी लाल के साथ कुछ गोल्ड भी इन्होंने कॉन्फिस्केट किया जो उन्होंने बोला स्टोलन प्रॉपर्टी है। बाद में कस्तूरी लाल को तो कर दिया इनोसेंट डिक्लेयर और इसको कर दिया फ्री कि तुम जाओ, और लेकिन इनका जो गोल्ड था ना वो गोल्ड वापस नहीं करा। बाद में जब इसने गोल्ड मांगा तो जो कांस्टेबल था जिसने गोल्ड कॉन्फिस्केट किया था, ठीक है, वो गोल्ड लेके और फिर रफू चक्कर हो गया, भाग गया, एब्सकॉन्ड कर गया। अब कस्तूरीलाल रालिया राम ने करा स्टेट ऑफ यूपी पे केस, बोला कि देखो तुम्हारा कांस्टेबल मेरा गोल्ड लेके भाग गया तो तुम्हारी जिम्मेदारी है। तो इधर, ठीक है, इधर कोर्ट ने बोला कि हाँ भाई इम्यूनिटी है स्टेट को, स्टेट पे कोई लाइबिलिटी नहीं करी, कांस्टेबल भग गया, भाड़ में जाए, हमको मतलब नहीं है। उन्होंने बोला कि देखो ये जो काम कर रही थी वो state as a sovereign function कर रही थी, लेकिन पुलिस वाला तो एक्चुअली सॉवरेन फंक्शन होता भी नहीं है टेक्निकली। तो यही रीज़न है कि Kasturi Ralia Ram versus state of UP एक बेकार केस है और इसको बाईपास कर दिया गया। अब देखो इसको बाईपास कैसे किया गया, इसको बाईपास ऐसे किया, देखो एक तो होता ओवर रूल, डिसीजन ओवर रूल कर दिया, लेकिन बाईपास मतलब कस्तूरी लाल को मेंशन ही नहीं करा, लेकिन आगे के डिसीजन ऐसे दे दिए जो कस्तूरी लाल फॉलो नहीं करते। वो डिसीजन कैसे थे और किस बेसिस पे थे? वो डिसीजन थे सुप्रीम कोर्ट के आर्टिकल 21 के बेसिस पे। सुप्रीम कोर्ट के हिसाब से उन डिसीजन जो अभी आगे मैं केस बता रहा हूँ उन सब में पर्सनल लिबर्टी या लाइफ हैम्पर हो रही है किसी तरह से और स्टेट की वजह से हो रही है, तो आप वहाँ पे सॉवरेन फंक्शन का डिफेंस नहीं ले सकते। जैसे Saheli versus commissioner of police का केस था, इसमें पिचहत्तर हज़ार रुपये का कंपनसेशन दिया गया था जो अपना प्लेंटिव था उसको, ठीक है। क्यों दिया गया था? क्योंकि असॉल्ट किया था पुलिस ने, तो इसमें दे दिया गया था। फिर Nilabati Behera versus state of Orissa, ये भी काफ़ी लैंडमार्क केस है। इसमें भी पुलिस कस्टडी में बच्चा मर गया था एक आंटी का, नीलावती बहेरा का, तो फिर इसमें भी बच्चे के राइट वायलेट करने के लिए 21 में दिया गया था कंपनसेशन वगैरह और क्या बोलते हैं बाकी एक्शन भी लिया गया था। एक और केस है Rudal Shah versus state of Bihar, इसमें इम्प्रिजनमेंट किया था इलीगल चौदह साल के लिए, तो उसका कंपनसेशन और रिहेबिलिटेशन कॉस्ट मांगा था, तो सुप्रीम कोर्ट ने वो भी ग्रांट किया था, ठीक है। तो ये सारे केसेस थे जिनमें लाइबिलिटी दी थी, नॉन सॉवरेन फंक्शन बोला था, कस्तूरी लाल से अलग गए थे और कंपनसेशन दिया था पुलिस की एक्टिविटी को भी नॉन सॉवरेन फंक्शन मानते हुए। क्यों? क्योंकि आर्टिकल 21 वायलेट कर रही थी पुलिस। और अभी प्रेजेंट सिचुएशन ऐसी है गाइस कि यही सिचुएशन है कि आर्टिकल 21 लाइफ लिबर्टी ये सब वायलेट हो रहा है तो दे देते हैं स्टेट की लाइबिलिटी, लेकिन कस्तूरी लाल ने थोड़ा मामला कंफ्यूजिंग सा कर रखा है, तो ये अभी प्रेजेंट सिनेरियो की कस्तूरी लाल बाईपास्ड है और ये सारे केसेस में दे दिया है और Tortious Liability of State होती है। लेकिन वो वाला केस इंपॉर्टेंट है अपना पेनिनसुलर वाला, ठीक है, जिसमें सॉवरेन और नॉन सॉवरेन बताया गया है। तो चलिए गाइज ये हो गया ये वाला वीडियो कंप्लीट। अगर अच्छा लगा तो वही यूजुअल, नए हो तो सब्सक्राइब मार दो, Like मार दो, Comment मार दो, पुराने हो तो Like मार दो, Comment मार दो, और यहाँ पे प्लेलिस्ट आ जाएगी टॉर्ट की, देख लेना। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय, टाटा, सी या।